Hello Friends, तो आज हम देखेंगे कि आप अपने windows 10 की जो लॉगिन स्क्रीन नेम है उसको किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। मैंने देखा बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि अपने जो विंडोज़ का जो Login Name आता है उसको चेंज नहीं कर पाते हैं। तो इस video में मैं आपको वही बताऊंगा कि आप किस तरीके से बड़ी आसानी से अपने जो Login Name है उसको चेंज कर सकते हैं। आपको मैं बता दूं, इसको चेंज करने के लिए पहले आपको देखना पड़ेगा कि आपके सिस्टम में जो आपका अकाउंट है वो कौन सा वाला अकाउंट है, क्योंकि windows 10 में आप दो तरीके से अकाउंट को लॉगिन कर सकते हैं। एक जो है आप माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं जो कि ऑनलाइन होता है, और दूसरा लोकल अकाउंट, ऑफलाइन अकाउंट भी जिसको हम बोलते हैं उससे। तो इसको आप कैसे चेक करना है, देखिए नीचे विंडोज़ का जो लोगो आ रहा है इस पर क्लिक कीजिए, यहाँ से आप सेटिंग पे आ जाइए। अब इसके बाद में आपको यहाँ पे अकाउंट्स पे क्लिक करना है। तो यहाँ देखिए आपका जो अकाउंट्स है वो आ जाएगा। तो यहाँ देखिए अब मेरा दिखा रहा है लोकल अकाउंट, इसका मतलब क्या है कि मेरा जो लोकल अकाउंट है माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट से लॉगिन नहीं है मेरा सिस्टम, ठीक है। अगर आपका माइक्रोसॉफ्ट से लॉगिन होगा तो यहाँ पे लोकल अकाउंट लिखा हुआ नहीं आएगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं। अब देखिए, अब पहली कंडीशन में आपको बताता हूँ कि अगर लोकल अकाउंट है तो आपको किस तरीके से चेंज करना है। देखिए लोकल अकाउंट आपको चेंज करना है तो बहुत ही ईजी है। मैं आपको एक सिंपल सी कमांड बताता हूँ, विंडो प्लस are की प्रेस कीजिए और यहाँ पे लिखिए L U S R M G R dot M S C और एंटर कर दीजिए। तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके की विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे यूज़र पे क्लिक कीजिए। अब देखिए यहाँ पे मेरा जो अकाउंट था उसका नेम ये आ रहा है, ये लॉगिन स्क्रीन नेम अभी आ रहा था। अब इस पे आपको राइट क्लिक करके और रीनेम कर देना है और यहाँ पे आप जो भी नाम लिखना चाहें वो नाम आप लिख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ techyhow, ठीक है, और इसके बाद एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ हम देखिए हमारा जो नेम है वो चेंज हो चुका है। अब आपको कुछ नहीं करना, बस इसको सीधे सिंपली कट कर दीजिए। अब आप देखेंगे यहाँ पे चेंज नहीं हुआ है, ये तब चेंज होगा जब आप एक बार सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेंगे। अब बात आती है कि आपका अगर माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट से लॉगिन है तो आप किस तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको अपने ब्राउजर में जाइए और माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट से पहले लॉगिन कर लीजिए अपने ब्राउजर में। देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पे कर रखा है, माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम पर जाएंगे और आप सीधे साइन इन कर लीजिए वहाँ पे। उसके बाद में अपने अकाउंट्स पर यहाँ पे देखिए इस पे अकाउंट मैनेजर यहाँ पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आपको माई माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट पे क्लिक कीजिए। उसके बाद में देखिए आपको कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर मोर एक्शन पे क्लिक कीजिए और एडिट प्रोफाइल पे आ जाइए। उसके बाद में आपको देखिए यहाँ पे क्या करना है, ये एडिट नेम का ऑप्शन आ रहा है। आप यहाँ से अपना नेम है जो एडिट कर सकते हैं। आप जो भी नेम डालेंगे तो वो आपके सिस्टम में ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा। तो इस तरह से क्या आपकी windows 10 में जो भी आपका जो Login Name है उस तरीके से आप उसको चेंज कर सकते हैं। मैंने दोनों तरीके आपको बता दिए। तो गाइज ये थी आज की वीडियो। I hope कि आपको जो वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में। Good bye.